नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। पश्चिम बंगाल में अब मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और राज्यपाल जगदीप धनखड़ के बीच विवाद बढ़ गया है। विवाद भी ऐसे समय बढ़ा जब मुख्यमंत्री केंद्र से रिश्ते सुधारने के लिए दिल्ली में प्रधानमंत्री और केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात करने के लिए गई हुई थी। मुख्यमंत्री की इस दिल्ली यात्रा के एजेंडे में राज्य का नाम बदलने का एजेंडा भी शामिल है, लेकिन उन्हें सोचना चाहिए कि क्या नाम बदल जाने से ही राज्य में सब कुछ बदल जाएगा। जरूरत नाम बदलने की नहीं, पश्चिम बंगाल की कानून व्यवस्था की हालत बदलने की है। यह राज्य की कानून व्यवस्था का हाल कैसा है, इसका अंदाजा इसी बात से लग जाता है कि एक केंद्रीय मंत्री को सरेआम वहां मारा पीटा जाता है और उसे बचाने के लिए खुद राज्य के राज्यपाल को आना पड़ता है। पश्चिम बंगाल में राजनीतिक हिंसा का स्तर बढ़ता जा रहा है। वहां राजनीतिक कार्यकर्ताओं को बुरी तरह पीटा जाता है, निर्मम तरीके से हत्या कर दी जाती है, केंद्रीय मंत्रियों का घेराव किया जाता है और उनसे मारपीट की जाती है। नया मामला जादवपुर विश्वविद्यालय का है, जहां केंद्रीय मंत्री और आसनसोल के सांसद बाबुल सुप्रियो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के एक सेमिनार में शिरकत करने पहुंचे थे। जैसे ही बाबुल सुप्रियो विश्वविद्यालय पहुंचे, वामपंथी दलों के छात्र संगठनों और तृणमूल कांग्रेस के छात्र संगठन टीएमसीपी से जुड़े छात्रों ने उन्हें काले झंडे दिखाए और बाबुल सुप्रियो वापस जाओ वापस जाओ के नारे लगाने शुरू कर दिए। छात्रों ने करीब डेढ़ घंटे तक सुप्रियो को कैंपस में प्रवेश करने से रोका, लेकिन जब केंद्रीय मंत्री वहां से जाने के लिए तैयार नहीं हुए तो लाल झंडा लिए छात्रों ने बाबुल के साथ धक्का मुक्की की, उनके कपड़े फाड़ दिए और यहां तक कि एक छात्र को उनके बाल खींचते हुए भी देखा गया। स्थिति ऐसी बन गई कि विश्वविद्यालय के कुलपति सुरंजन दास किसी भी अप्रिय घटना को होने से रोकने के लिए आगे आए, लेकिन ज्यादा कुछ नहीं कर पाए। कुलपति सुरंजन दास ने प्रदर्शनकारी छात्रों से प्रदर्शन का कारण जानने की कोशिश की, लेकिन छात्रों ने विश्वविद्यालय के द्वार से हटने से इनकार कर दिया। सुरंजन दास ने कहा, यह दुर्भाग्यपूर्ण था, मैं इस घटना पर राज्यपाल को रिपोर्ट भेजूंगा। उधर मामले की जानकारी जब राज्य के राज्यपाल जगदीप धनखड़ तक पहुंची तो उन्होंने तुरंत दिल्ली में मुख्य, मौजूद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से बात कर हस्तक्षेप करने को कहा। राजभवन के सूत्रों के अनुसार राज्यपाल ने प्रदेश के मुख्य सचिव से मामले में तत्काल कार्रवाई करने को भी कहा था। धनखड़ ने साफ कहा था कि विश्वविद्यालय में केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो और अन्य का घेराव किया जाना गंभीर मामला है। मामले पर नजर रखे हुए राज्यपाल ने हालात संभालने के लिए खुद विश्वविद्यालय जाना सही समझा और भारी पुलिस बल के साथ वहां पहुंच गए। राज्यपाल वहां का मंजर देखकर हैरान रह गए, क्योंकि आंदोलनकारी छात्र राज्यपाल के सामने भी प्रदर्शन कर रहे थे और कोशिश कर रहे थे कि वह भी केंद्रीय मंत्री के साथ परिसर से चले जाएं। विश्वविद्यालय के कुलाधिपति राज्यपाल जगदीप धनखड़ के सामने वामपंथी छात्र संगठनों एसएफआई, एएफएसयू, एफईटीएसयू और आईसा और टीएमसीपी के छात्रों ने प्रदर्शन किया। छात्रों ने उनका रास्ता रोक दिया और उनके वाहन के बोनट पर प्रहार किया। इस बीच पुलिसकर्मी छात्रों से हटने का अनुरोध करते रहे। वहीं राज्यपाल धनखड़ केंद्रीय मंत्री की मदद करते और उन्हें बचाते हुए दिखे। विश्वविद्यालय अध्यापक संघ के एक प्रवक्ता ने बताया है कि स्थिति को गंभीर होता देख छात्रों को मनाने के लिए अध्यापक आगे आए, जिसके बाद धनखड़ और बाबुल सुप्रियो शाम में तीन नंबर गेट से अपने वाहन में सवार होकर बाहर निकल पाए। मामले पर टिप्पणी करते हुए बाबुल सुप्रियो ने कहा है, मैं यहाँ राजनीति करने नहीं आया था। विश्वविद्यालय के कुछ छात्रों के व्यवहार से दुखी हूँ। जिस तरह उन्होंने मेरे साथ धक्का मुक्की की, उन्होंने मेरे बाल खींचे और मुझे धक्का दिया, कपड़े फाड़ दिए। छात्रों के इस तरह के बर्ताव को निंदनीय बताते हुए उन्होंने आरोप लगाया कि वे अन्य छात्रों और सेमिनार आयोजकों को उकसाकर शांति के माहौल को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे थे और भगदड़ जैसी स्थिति पैदा करना चाह रहे थे। बाबुल सुप्रियो ने यह दावा भी किया है कि प्रदर्शनकारियों ने खुद को खुल्लम खुल्ला नक्सली बताकर उन्हें उकसाने का प्रयास किया। उधर इस प्रदर्शन में शामिल एएफएसयू नेता देवराज देवनाथ ने कहा कि फांसीवादी ताकतों को विश्वविद्यालय परिसर में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। उन्होंने कहा, हम भाजपा, आरएसएस और एबीवीपी को जेयू जैसे उदार संस्थान में उनकी विचारधारा का प्रसार नहीं करने देंगे। दूसरी ओर तृणमूल कांग्रेस राज्यपाल पर सवाल उठाते हुए कह रही है कि वह संविधान के संरक्षक हैं और उन्हें बिना निर्वाचित सरकार को बताए भाजपा नेता का बचाव करने नहीं जाना चाहिए था। मुख्यमंत्री ने भी राज्यपाल से विश्वविद्यालय नहीं जाने का अनुरोध किया था, लेकिन सवाल यहाँ उठा, सवाल उठाने वालों से है, क्या बाबुल सुप्रियो सिर्फ भाजपा नेता है? वह एक केंद्रीय मंत्री हैं और यदि केंद्रीय मंत्री के कपड़े फाड़ दिए जाते हैं, उनके बाल खींचे जाते हैं, तो और भी कुछ हो सकता है। इसीलिए अगर राज्यपाल वहाँ चले गए और मंत्री को बचा लिया तो इसमें मामले को संभाल लेने की उनकी कवायद और मानवीयता के नाते उठाए गए कदम के तौर पर लिया जाना चाहिए। पर यह मामला जल्द शांत होने वाला नहीं है, क्योंकि भाजपा ने इस घटना के विरोध में बंद और प्रदर्शन का आह्वान किया है। बाबुल सुप्रियो के साथ तृणमूल कांग्रेस कार्यकर्ताओं की ओर से की गई हिंसा का यह कोई पहला मामला नहीं है, लेकिन आधिकारिक कार्यक्रमों में भी यदि बंगाल में केंद्रीय मंत्रियों के साथ ऐसा बर्ताव होता रहेगा तो हमारे संघीय ढांचे का क्या होगा।